Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. हाँ, बायोलॉजी के चैप्टर्स हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, जिसमें सेल, टिश्यू ये सब अपलोडेड है। और आपने कहा सर चैप्टर दी फ्लावर बनाइए। हाँ, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक फ्लावर जी, पुष्पा, पुष्पा भाव, फायर, यस, फ्लावर नहीं फायर है मैं। चलिए जोक्स अपार्ट, आज हम चैप्टर करने वाले हैं इस फ्लावर के बारे में, डिटेल में करेंगे, एक एक टॉपिक करेंगे, एक एक डायग्राम बताएंगे आपको, और यकीन जानिए यहां से कर लेंगे तो आपको फ्लावर नहीं फायर बना दूंगा। चलो, तो जब हम फ्लायर फ्लावर की बात करते हैं, देखिए फ्लावर फायर बार बार आ रहा है। जब हम फ्लावर की बात करते हैं तो आपको रोज शायद याद दे रहा हो, सनफ्लावर याद आ रहा हो, क्या कहते हैं फ्लावर बोलने पे आपको किसी न किसी फूल जिसको हम फ्लावर कहते हैं कि, कि दिखाई दे रहा होगा आपके। यस, फ्लावर बेसिकली चार main whole whorl, H W H O R L, whorls मतलब पार्ट्स से मिलके बना है। और हम इन चारों को थोड़ा डिटेल में समझेंगे, इनके पार्ट्स के बारे में समझेंगे, इनके functions के बारे में। आइए स्टार्ट करते हैं चैप्टर दी फ्लावर। तो फ्लावर एक स्पेशलाइज्ड शूट है। अब आप बोलेंगे शूट क्या होता है? The part that is above the soil is called as shoot. तो एक स्पेशलाइज्ड पार्ट है जिसमें लीव्स जो है वो फ्लोरल स्ट्रक्चर का रूप ले लेती हैं, फ्लोरल स्ट्रक्चर का रूप ले लेती हैं, इसीलिए कहते हैं उसको फ्लावर। अब आता है जो फ्लावर का स्टॉक होता है। अभी ये कहेंगे स्टॉक क्या होता है? अरे भाई, जहां से फ्लावर होल्ड करते हो, हाँ, जहां से पकड़ते हो उसे कहते हैं स्टॉक, और या कहते हैं पेडिसल। तो the stalk of the flower is called as pedicel, और जिस फ्लावर में पेडिसल होता है उस फ्लावर को कहते हैं पेडिसिलेट। क्या सारे फ्लावर्स में पेडिसल होता है? जी नहीं, कुछ फ्लावर्स में स्टॉक होता ही नहीं है, जहां से हम फ्लावर को नीचे से होल्ड कर सकते हैं, उसे कहते हैं सिसाइल फ्लावर। क्या? Sessile, in which pedicel is missing. अब आता है फ्लावर के, जब हम बात करते हैं स्टॉक की, हाँ, उस पेडिसल की बात करते हैं जहां से फ्लावर को हम पकड़ते हैं उसकी बात करते हैं, तो ये आगे जाकर के थोड़ा एनलार्ज हो जाता है और बन जाता है कप शेप पार्ट। हम इसे कहते हैं रिसेप्टेकल या थैलेमस। आइए हम आपको अभी इसको दिखाने जा रहे हैं क्या चीज कहते हैं। इस एनलार्ज्ड पार्ट को, कप शेप पार्ट को कहते हैं रिसेप्टेकल या थैलेमस।
तो फ्लावर का ही स्टॉक आगे जाकर के थोड़ा सा बड़ा कप शेप बन जाता है। क्या करता है, क्या है थैलेमस ये? तो थैलेमस होल्ड करता है चारों होल्स को। होल्स मतलब पार्ट्स ऑफ द फ्लावर को। यस, कलेक्टिव पार्ट्स को होल्स कहते हैं। तो फ्लावर्स के होल्स को ये होल्ड करता है, ठीक है। और ये होल्स कौन-कौन से हैं? कैलेक्स सेपल्स का कलेक्शन होता है, कोरोला पेटल्स का कलेक्शन होता है, एंड्रोशियम स्टेमन का कलेक्शन होता है और गाइनोशियम कार्पेल का कलेक्शन होता है। तो ये चारों होल्स को होल्ड करता है ये, ये थैलेमस। आइए आपको दिखाते हैं थैलेमस कहां है। जरा स्ट्रक्चर को देखिए। हाँ, इस स्ट्रक्चर को जरा ध्यान से देखिए आप, तो आपको दिखाई देगा कि थैलेमस कहां है। हाँ, थैलेमस को जरा ध्यान से देखते हैं। ये रहा थैलेमस। आप देखें यहां पर फ्लावर का ये पेडिसल है और ये पेडिसल आगे जाकर के क्या हो जा रहा है, ये कप शेप स्ट्रक्चर बन जा रहा है। ये रहा वो कप शेप स्ट्रक्चर, ये रहा, है ना, और इसी का नाम है थैलेमस या रिसेप्टेकल। और ये चारों होल्स इसमें जो होल्ड कर रहा है वो आप देख पा रहे हैं। ये रहा स्टेमन जो कि एंड्रोशियम है, दूसरा हो गया आपका कोरोला जो कि पेटल्स का कलेक्शन है, तीसरा आपने देखा यहाँ पर सेपल्स जिसका कलेक्शन है कैलेक्स, एंड लास्ट ये जो देख रहे हैं ये है कार्पेल, ठीक है। तो ये आपको क्या मिल गए, चारों होल्स को होल्ड करता हुआ दिख गया थैलेमस या रिसेप्टेकल। आइए अब एक एक करके सारे होल्स के बारे में डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सबसे पहले होर्ल की। हाँ हाँ, होर्ल मैं बोल रहा हूं ताकि आपको डब्ल्यू भी सुनाई दे, वैसे डब्ल्यू साइलेंट है, ठीक है। तो फर्स्ट होल कौन सा होता है, वो सेपल्स का होता है। सेपल्स फ्लावर के सबसे नीचे होती हैं, यूजुअली ग्रीन कलर की होती हैं, हाँ, और सेपल्स के कलेक्शन को कहते हैं क्या, कैलेक्स। दूसरा होल कौन सा है, सारे ब्राइट रंग के पेटल्स, पंखुड़ियां जिसको कहते हैं ना, फूलों की पंखुड़ियां, और इनके कलेक्शन को कहते हैं कोरोला। तीसरा होल क्या होता है, ये मेल पार्ट का कलेक्शन होता है। इसमें एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम फिलामेंट कहते हैं। क्या, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम फिलामेंट कहते हैं। और इसके एंड पर क्या होता है, एक बाइलोब्ड अर्थात दो सेक्शन करने वाला, दो हिस्सों में टूटने वाला एंथर होता है। ये है फिलामेंट और ये मैंने दिखाया नीचे फिलामेंट है जो स्ट्रक्चर है, और ये जो पार्ट दिख रहा है यही है एंथर। अब एंथर के अंदर क्या होते हैं, पोलन ग्रेन्स होते हैं। तो ये जो मेल पार्ट है, देखिए मेल, मैन, क्या स्टेमेन, नाम में ही देखिए मैन लिखा है, मैन मतलब लड़का, मतलब मेल पार्ट। तो थर्ड होल लड़का है, मेल पार्ट है, और एंड्रोशियम कहते हैं इनके कलेक्शन को, हाँ इसके ग्रुप को कहते हैं एंड्रोशियम।
चौथा और आखिरी होर्ल कौन सा है? फीमेल पार्ट का है। इन्हें हम सेंटर में मौजूद होने की वजह से, हाँ एकदम सेंटर में पाया जाता है, पिस्टल इसको कहते हैं। पिस्टल किससे बना हुआ है? पिस्टल बना हुआ है कार्पेल से। और कार्पेल के अंदर क्या होता है? कार्पेल के अंदर होता है ओवरी, ओवरी के ऊपर होता है स्टाइल, स्टाइल एक ट्यूब टाइप का स्ट्रक्चर होता है, और सबसे टॉप में होता है स्टिग्मा। तो स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी ये तीनों जुड़ जाते हैं, बन जाते हैं कार्पेल या पिस्टल, और कलेक्शन को कहते हैं गाइनोशियम। हाँ, कभी आपने सुना है लेडी डॉक्टर्स, हाँ जो लेडीज का ट्रीटमेंट करती हैं उन्हें क्या कहते हैं? गाइनोकोलॉजिस्ट। याद रहेगा। अब देखिए यहां पर मैन है तो मेल है, लड़का है, और मैंने दूसरा याद दिलाया गाइनोकोलॉजिस्ट। हाँ, आपकी मम्मी का कभी इलाज करना होता है तो वो जाती है किसके पास? गाइनोशियम के पास नहीं, गाइनोकोलॉजिस्ट के पास। गाइनोशियम तो उस होर्ल का नाम है, इस कलेक्शन ऑफ कार्पेल्स का नाम है गाइनोशियम। क्या होता है अगर फ्लावर में सारे पार्ट्स पाए जाएं? हमने चार होल्स के बारे में पढ़ा, पहला कैलेक्स, दूसरा कोरोला, तीसरा एंड्रोशियम, चौथा गाइनोशियम। तो ये चारों होल्स अगर किसी फ्लावर में पाए जाते हैं तो उसे कहते हैं कंप्लीट फ्लावर या परफेक्ट फ्लावर। और ऐसा जरूरी तो है नहीं कि चारों होल्स किसी एक फ्लावर में पाए जाए, तो, तो जिसमें भी कोई भी एक होल मिसिंग होगा, कोई भी एक पार्ट मिसिंग होगा, उसे कहेंगे इनकम्प्लीट या इंपरफेक्ट फ्लावर। हाँ, बहुत कॉमन है, सनफ्लावर को देख लीजिए, हाँ आपको लगेगा कि कंप्लीट फ्लावर है, एक्चुअली में वो एक इन्फ्लोरेंस है। हाँ, आपकी और मेरी ये क्या है, ऑब्जर्वेशन है कि हम सनफ्लावर को एक सिंगल फ्लावर समझ रहे हैं, एक्चुअली में वो कलेक्शन ऑफ फ्लावर्स है। सेंटर में उसके होता है डिस्क फ्लोरेट, और जो पेरीफेरी में जो पीले रंग की जो आपको पंखुड़ियां दिख रही हैं वो होता है रे फ्लोरेट। वो हर एक जो उसकी पेटल टाइप का स्ट्रक्चर दिख रहा है, आपको लगता है वो पेटल है, एक्चुअली में होता नहीं है, वो है उसका रे फ्लोरेट। चलिए, तो इंपरफेक्ट फ्लावर का एग्जाम्पल था। अब आता है Essential पार्ट्स। वो पार्ट्स जो रिप्रोडक्शन से रिलेटेड काम कर रहे हैं उन्हें कहते हैं Essential पार्ट्स, और non-essential पार्ट्स मतलब नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। चलो, तो Essential पार्ट कौन-कौन से हैं? वो जिनका रिलेशन है रिप्रोडक्शन से, मतलब male part stamen, female part carpel, ये दोनों क्या है? Essential parts of the flower हैं। इसका उल्टा कर दो, मतलब जिसमें क्या हो, मेल और फीमेल से रिलेटेड अर्थात रिप्रोडक्शन से रिलेटेड पार्ट्स ना हो, उन्हें कहेंगे हम क्या? Non-essential पार्ट्स, या कभी-कभी इसका एक और नाम है एसेसरीज। हाँ, जैसे आपकी गाड़ी में क्या होता है, आपकी एक्टिवा में जब आप नई नई एक्टिवा खरीदते हो, मोटरसाइकिल खरीदते हो, तो उसमें क्या करना पड़ता है, मेन तो गाड़ी है और गाड़ी का इंजन है, पर आपने क्या किया, अलग में साइड में मिरर लगा दिए, कहीं पे हेडलाइट लगवा दी, कहीं पे नया साउंड लगवा दिया, स्पीकर लगवा, ओ, हॉर्न लगवा दिया, ये क्या है? एक्सेसरी। समझ गए? Non essential parts, helping parts हैं, ये रिप्रोडक्टिव पार्ट्स को प्रोटेक्ट करने के काम आते हैं, एक्चुअल में रिप्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं होते हैं। आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। अब हम लोग समझते हैं आ, कि कुछ केसेस में सेपल्स और पेटल्स, कुछ फ्लावर में ऐसा होगा कि सेपल और पेटल एक जैसे दिखते हैं। कई बार उनको कहते हैं they are non differentiated, they look alike. ऐसे को हम लोग कहते हैं पेरियंथ। क्या? पेरियंथ। स्क्रीन पर आप देख पाएंगे। आप कहेंगे सर इसमें पेटल भी येलो व्हाइट कलर की दिख रही है, ये रही पेटल्स, पंखुड़ियां उसकी जो कि व्हाइट कलर की है, और आप देखिए इसका सेपल, ये है इसका सेपल। तो पेटल और सेपल्स दोनों ही व्हाइट व्हाइट कलर के हैं, दोनों लुक अलाइक कर रहे हैं, एक जैसे कर रहे हैं, या कैन not be differentiated हम इसे कह सकते हैं। ऐसे को कहते हैं हम लोग क्या? पेरियंथ। अब पेरियंथ में अगर क्या हो, सेपल और पेटल ग्रीन ही कलर के हो जाएं दोनों, तो सेपल भी ग्रीन और पेटल भी ग्रीन हो जाए, तो ऐसे ऐसे को कहते हैं सेप्लॉइड पेरियंथ। क्या? क्योंकि सेपल का कलर पेटल में आ गया है, इसीलिए सेपलॉइड। और सेपल यूजुअली कौन से कलर की होती है? सेपल नीचे होती है ना। हाँ, जो आपने ध्यान से फ्लावर देखा होगा, फ्लावर के आ, जो थैलेमस होता है उससे सबसे साइड से निकलती हुई निकल आती है, ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर होता है। तो ये जो सेपल के कलर का है इसीलिए क्या है? सेप्लॉइड। उसी तरह से अगर पेरियंथ, अगर पेरियंथ ग्रीन के अलावा कोई रंग का है, अर्थात सेपल और पेटल का कलर ग्रीन के अलावा कोई और दूसरा कलर है, then it is decided as या कॉल्ड एज पेटलॉइड पेरियंथ। पेटल के रंग का, इसका मतलब ये कौन क्या एग्जांपल होगा? यही एग्जांपल है पेटलॉइड पेरियंथ का। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए सेपल का कलर ग्रीन नहीं है और पेटल्स का कलर भी ग्रीन नहीं है, पेटल के रंग का सेपल है, इसीलिए पेटलॉइड, पेटलॉइड। क्लियर? आइए एक और एग्जांपल देखते हैं। आपको ये वाला फूल कहीं देखा होगा आपने, कुछ पिंक कलर का ऐसा दिखता है, तो ये एक्चुअली में फूल है नहीं, ये हमारी और आपकी मिस्टेक है। आपने अपने स्कूल में शायद देखा होगा, या लोगों की बाउंड्री में बुश के रूप में, झाड़ियों के रूप में होता है, लोगों ने लगा रखा है। क्या कहा? नहीं देखा है आपने इसे? इसे फ्लावर नहीं, ये, ये फ्लावर है नहीं, हमारी भूल है, ये फ्लावर है। एक्चुअली ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर है, फ्लावर तो ये है अंदर। हाँ, इसमें जो फ्लावर है वो अंदर है, ये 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 इनसाइड, ये है इसका फ्लावर जो छोटा सा दिख रहा है आपको, ये है इसके अंदर फ्लावर। ये फ्लावर नहीं है, ये इसका ब्रैक्ट है। अब आते हैं ब्रैक्ट क्या होता है। तो कभी-कभी फ्लावर्स क्या करते हैं, लीफ के एक्सिल से स्टार्ट करते हैं। एक्सिल मतलब होता है स्टार्टिंग पॉइंट।
जहां से लीफ निकलती है जिस पॉइंट से, उसे कहते हैं एक्सिल। वहां से क्या करते हैं, फ्लावर निकलते हैं और वहां पर एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है। इस लीफ लाइक स्ट्रक्चर को जो जैसे दिख रहा है कि पत्ती है, देखिए आपको दिखेगा मिड्रिब दिखाई देगी, आपको वेन्स दिखाई दे रही है, दिख रहा है ना, ऐसे लग रहा है कि कोई लीफ है। तो ये जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर है इसे कहते हैं ब्रैक्ट। और ब्रैक्ट्स ग्रीन कलर के भी हो सकते हैं, कलर्ड भी हो सकते हैं। अच्छा एग्जाम्पल है बॉगेनविला। हाँ, ये एक तरह का बुशी प्लांट होता है, लोग अपनी क्यारियों में लगाते हैं, बाउंड्रीज में लगाते हैं, अक्सर कांटे वाला पेड़ होता है ये। तो ये फ्लावर एक्चुअली इसके अंदर ही रहता है, छोटा सा, जो इसके एक्सिल से निकलता हुआ नजर आ रहा है। आइए, एक वर्ड है नेक्टरीज, ये टिश्यू का नाम है। सेल जो नेक्टर्स पैदा करती हैं उसका नाम है नेक्टरीज। ये एक तरह की स्मॉल, वेरी स्मॉल पार्टिकल होते हैं जो जो फ्लावर के अंदर होते हैं और खुशबू वाला पदार्थ, हाँ खुशबू वाला पदार्थ, एक फ्रेग्रेंट, एक स्वीट फ्रेग्रेंट लिक्विड पैदा करते हैं, खुशबू वाला लिक्विड पैदा करते हैं, समझ गए, परफ्यूम पैदा करते हैं फ्लावर। इसीलिए कभी-कभी आपने सूंघा होगा, रोज या किसी फ्लावर को सूंघिए, बड़ा अच्छा लगता है। हाँ, तो नेक्टरीज, नेक्टरीज में जो लिक्विड मौजूद है उसका नाम है नेक्टर। तो आपको क्या लगता है ये मधुमक्खियों के पास शहद कहां से आ रहा है? जी हां, यही वो नेक्टर है जो मधुमक्खियां, हनी बीज क्या करती हैं, फ्लावर फ्लावर से कलेक्ट करके ले जाती हैं और अपने छत्तों में ले जाती हैं, अपने हनी बीज में ले जाती हैं और वहां इस नेक्टरीज को हनी में कन्वर्ट कर देती हैं। तो नेक्टरीज, नेक्टरीज क्या है? नेक्टरीज वो सेल है जो फ्लावर के अंदर पाई जाती हैं। क्या पैदा करती हैं ये? नेक्टर नाम का एक लिक्विड पैदा करती हैं। कैसा लिक्विड है? स्वीट स्मेलिंग लिक्विड, मीठी खुशबू देने वाला लिक्विड। समझ गया ना? कहां पाया जाता है ये? ये फ्लावर के या पिस्टल के बेस में पाया जाता है। हाँ, फीमेल पार्ट के ठीक नीचे पाया जाता है, पिस्टल के नीचे पाया जाता है। और ये यही नेक्टर वो है जिसकी वजह से इंसेक्ट्स अट्रैक्ट होते हैं और पॉलिनेशन, क्रॉस पॉलिनेशन करते हैं। ठीक है ना? तो देखना चाहते हैं नेक्टरीज, आइए रहिए जरा स्ट्रक्चर को देखिए। मैं आपको थोड़ा सा स्ट्रक्चर एनलार्ज करके दिखाता हूं कहां मिलेगा। एक बार आप फिर से स्ट्रक्चर ऑफ पूरा फ्लावर देखेंगे मेरे साथ और नंबर वाइज देखेंगे। सबसे पहला पार्ट है पेटल, ये रही, जिसके हम कलेक्शन को कहते हैं कोरोला। क्या बोलते हैं? कलेक्शन को कहते हैं कोरोला। यही क्या करता है? इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है। दूसरा पार्ट आप देखिए, पार्ट नंबर टू सेपल, इसके कलेक्शन को कहते हैं हम लोग कैलेक्स। ठीक है, कैलेक्स। हाँ, स्पेलिंग ठीक कर दो, चलिए कैलेक्स।
हाँ, कैलेक्स, कलेक्शन ऑफ सेपल्स, ये ग्रीन कलर का होता है यूजुअली। देखिए आप, देखा आपको ये, ये। अब आप देखेंगे पार्ट नंबर थ्री, पीटीओल, जिसे हम स्टॉक ऑफ द फ्लावर भी कहते हैं, या मैंने एक और नाम दिया pedicel, pedicel of the flower कहते हैं, जहां से फ्लावर को होल्ड करते हैं। भाई किसी को फूल दोगे तो कोई डंडी होनी चाहिए देने के लिए ना, नीचे से पकड़ने के लिए, उस डंडी का नाम है पेडिसिल। और इसी, इसी के ठीक ऊपर देखिए, आप देखेंगे तो आपको नेक्टरी दिखाएगा, पार्ट नंबर फोर। नेक्टरी में ही नेक्टर प्रोड्यूस करने वाली सेल्स होती हैं। अब आप इसके थोड़ा ऊपर आ जाइए तो आपको दिखाई देगा एक बड़ा सा स्ट्रक्चर, हाँ एक बड़ा सा ओवल स्ट्रक्चर जिसको हम कहते हैं female part of the flower. जी, इसको ओवरी, और ओवरी के अंदर है ओव्यूल, ओवरी बाहर है, यस, ये आउटर स्ट्रक्चर है और इनर स्ट्रक्चर है ओव्यूल। ध्यान दीजिएगा, ओवरी ही आगे जाकर के क्या बन जाती है, फ्रूट बन जाती है फर्टिलाइजेशन के बाद, और ओव्यूल सीड बन जाता है। और ये ऊपर क्या है, ओवरी ओव्यूल के ऊपर क्या है, ये रहा स्टाइल, और सबसे ऊपर है स्टिग्मा। तो स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ये तीनों मिल जाते हैं, बन जाते हैं फीमेल पार्ट, जिसे हम गायनोशियम भी कहते हैं। हाँ, मैंने अभी जस्ट दिखाया था, फीमेल डॉक्टर के बारे में बताया था, गाइनोकोलॉजिस्ट, गाइनो। और इधर आ जाइए, अब आप देखिए जो टॉप में दिख रहा है ये स्ट्रक्चर एंथर है। एंथर के अंदर क्या होता है, पोलन ग्रेन्स होता है। ये male reproductive part of the flower होते हैं। जी, मेल रिप्रोडक्टिव सेल इसी पोलन ग्रेन्स के होते हैं। किसके अंदर होते हैं? ये एंथर के अंदर, और एंथर के नीचे, एंथर को कौन होल्ड करता है, ये फिलामेंट। दोनों बन जाते हैं मेन मेल पार्ट, और हम इसे, इसके कलेक्शन को कहते हैं एंड्रोशियम। क्या कहते हैं? एंड्रोशियम। क्लियर हो गया? अब तो पार्ट्स की लेबलिंग में कहीं कोई गलती नहीं होने वाली है, श्योर हैं? चलिए आगे बढ़ते हैं और एक बार फिर से और सारे पार्ट्स को समझते हैं। तो फ्लावर्स की अगर हम बात करें कि मेल है कि फीमेल है, तो बड़ा आसान है अब तो, है ना। जिस पार्ट में एंथर होगा, हमने बताया स्टेमन का पार्ट है एंथर, और एंथर क्या प्रोड्यूस करता है, पोलन्स। ये पोलन्स ही मेल सेल्स होते हैं, मेल गैमेट्स होते हैं। तो इसका उल्टा कौन है, मतलब फीमेल कौन है? तो ओवरीज कहाँ होते हैं, वो कार्पेल में होते हैं, है ना। कार्पेल के अंदर ओवरी होते हैं। ओवरी क्या करते हैं, ओव्यूल्स होल्ड करते हैं, और ओव्यूल्स के अंदर क्या होता है, एग सेल होता है, जिसे हम फीमेल गैमेट कहते हैं। इसी मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूज होने को कहते हैं फर्टिलाइजेशन, दी The fusion of male gamete and female gamete is called as fertilization. अच्छा, जिस फ्लावर में दोनों मेल पार्ट भी पाए जाए, दैट इज स्टेमन, और फीमेल पार्ट कार्पेल दोनों पाया जाए, उसे कहते हैं बाइसेक्सुअल या हर्माफ्रोडाइट फ्लावर। एक ऐसा फ्लावर जिसमें मेल और फीमेल दोनों पार्ट हैं। क्या आप अर्थवॉर्म के बारे में जानते हैं कि अर्थवॉर्म एक हर्माफ्रोडाइट एनिमल है? सही सुन रहे हैं, अर्थात मेल और फीमेल दोनों ही पार्ट्स एक ही अर्थवॉर्म में पाए जाते हैं। आप समझ गए ना, कुछ कुछ इंसानों में भी ऐसा होता है, हम इसे कई बार ट्रांसजेंडर भी कहते हैं, समझ गए। पर फ्लावर में इसका एक स्पेशल नाम है हर्माफ्रोडाइट या बाइसेक्सुअल। अब आता है यूनिसेक्सुअल फ्लावर, मतलब एक, यूनि मतलब वन, एक सेक्स होगा, मतलब या तो मेल होगा या फीमेल होगा, कुछ भी हो सकता है। और अगर, अगर मेल पार्ट है उसके अंदर तो उसको स्टेमिनेट फ्लावर, याद है, stamen, men, M E N, men मतलब लड़का, तो इसमें मेल पार्ट होगा, फीमेल पार्ट नहीं होगा। और इसका उल्टा हो जाएगा, जिसमें फीमेल पार्ट है उसका नाम होगा पिस्टिलेट फ्लावर, मेल पार्ट इसमें नहीं होगा इस फ्लावर में, मतलब स्टेमन नहीं होगा। और न्यूट्रल फ्लावर जिसमें मेल भी नहीं है फीमेल भी नहीं है, अरे बाप रे ये कैसा फ्लावर है, अरे न्यूटर है भाई, इसमें मेल फीमेल दोनों पार्ट्स नहीं है। जैसे मैंने बताया कि सनफ्लावर में, सनफ्लावर में जो रे फ्लोरेट वाला हिस्सा होता है वो न्यूटर फ्लावर होता है। रे एंड डिस्क, डिस्क सेंटर में होता है सनफ्लावर में, जो आपको डार्क कलर दिखता है, और येलो कलर की जो लीफ दिखती है वो न्यूटर है। जो येलो वाला पार्ट है जो सनफ्लावर का, वो न्यूट्रल फ्लावर है, वो रे फ्लोरेट है। आइए एक बार फिर से देखते हैं फ्लावर के स्ट्रक्चर को। बात करते हैं कैलेक्स की। तो कैलेक्स क्या है? कलेक्शन ऑफ सेपल्स। ये कहां होते हैं? ये आउटर में होते हैं, ठीक है। और जब फ्लावर बड के स्टेज में होता है, अर्थात जब फूल कली होता है, तो उस कली, कली मतलब बड, बड के स्टेज में होता है, अनओपन्ड होता है, तब ये सेपल उसे प्रोटेक्ट करती है, फ्लावर को प्रोटेक्ट करती है, फ्लावर की रक्षा करती है जब वो बड स्टेज में होता है। और तो और जब ये चिपकी होती है, सारे अगर सेपल्स आपस में चिपका होगा, क्या चीज चिपका होगा तो नाम गेमो हो जाएगा। याद रखिएगा, कीवर्ड है, अगर फ्यूज्ड है तो गेमो, और अगर ओपन है, सब अलग-अलग सेपल्स हैं तो कहेंगे पॉली। फ्री सेपल्स हैं, फ्री वर्ड के लिए कीवर्ड क्या याद है? पॉली। और अगर चिपके हुए हैं आपस में, ठीक है, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा चिपक करके, तो बन जाएगा क्या? गेमो। याद रखेंगे आप दो वर्ड। तो अगर सेपल्स फ्री हैं तो इनसे कहते हैं पॉलीसेपल्स। अगर सेपल्स आपस में चिपके हुए हैं, है ना, वो सब सेपल्स एक ट्यूब बन जा रहा है, नाम हो जाएगा गैमोसेपलस। एग्जाम्पल देते हैं हिबिस्कस का। हाँ, आपने नाम सुना होगा हिबिस्कस पेड़ के बारे में। हिबिस्कस पेड़ में एक और सेपल के नीचे एक और सीरीज ऑफ सेपल्स पैदा हो जाता है, सेपल के बाद भी एक सेपल्स और पैदा हो जाते हैं, और इन्हें कहते हैं एपीसेपल्स, और इसके कलेक्शन को कहते हैं एपिकलेक्स।
कैलेक्स के बाद एक सेकेंड कैलेक्स, एक और क्या है, सेपल्स आ गई है। सब फ्लावर्स में नहीं होती, याद रखिएगा, हिबिस्कस में होती है, जरा चेक करिएगा। हाँ, लैब में जाइएगा, आपके टीचर्स प्रैक्टिकल में भी कराएंगे इसको। एक और टाइप का फ्लावर होता है जिसे हम पेटलॉइड कहते हैं। ये पेटलॉइड कब होता है? कभी-कभी फ्लावर्स में जो सेपल्स होती हैं वो ब्राइट कलर की होती हैं, अर्थात ग्रीन कलर के ना होकर के ब्राइटली कलर्ड होती हैं, ऐसा, ऐसा कहते हैं पेटलॉइड। क्या? पेटलॉइड सेपल्स उसको कहते हैं। तो पेटलॉइड एग्जांपल है गुलमोहर। हाँ, गुलमोहर एक्चुअली का मतलब है फ्लेम इन द फॉरेस्ट। बहुत खूबसूरत फूल होते हैं, आप इजीली प्राप्त कर सकते हैं इसे। ये Bisexual Flower का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। कौन? गुलमोहर और इवन हिबिस्कस। अगला पार्ट है कोरोला, जिससे हम कहते हैं कलेक्शन को पेटल्स। कोरोला मतलब कहा था पंखुड़ियां होती हैं फूलों की, जो सबसे खूबसूरत होती हैं। ये पेटल्स होते क्या हैं? ये मॉडिफाइड लीव्स होती हैं जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स को, मतलब मेल और फीमेल पार्ट्स की रक्षा करते हैं, को प्रोटेक्ट करता है। और ये क्योंकि ब्राइटली कलर्ड होता है और कई सारे शेप्स का होता है, और ये इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है। पंखुड़ियां कलरफुल होती हैं, फूल रंग बिरंगे होते हैं। क्यों? क्योंकि पेटल्स क्या करते हैं, इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करते हैं। अब कहेंगे सर इंसेक्ट को अट्रैक्ट क्यों करना पड़ेगा? ताकि पॉलिनेशन हो सके। याद रखिएगा, transfer of pollen grains from anther to stigma होना जरूरी है। एंथर मेल पार्ट से स्टिग्मा का फीमेल पार्ट तक पहुंचना जरूरी है, और इस पहुंचने को, इस ट्रांसफर करने को कहते हैं पॉलिनेशन। उसमें इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स क्या होते हैं, इसी लालच में आते हैं क्योंकि पेटल्स कलरफुल होते हैं, उसे अट्रैक्ट करते हैं। और दूसरा रीजन बताया था नेक्टरीज के बारे में। नेक्टरीज के जाल में, हाँ, उसकी खुशबू में इंसेक्ट अट्रैक्ट होके आ जाते हैं। तो ये क्या करते हैं पेटल्स, स्टेमन को और पिस्टल्स की रक्षा करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। और ये भी अगर फ्री हो, पेटल्स अगर स्प्रेडेड हो, फ्री हो, तो हम इन्हें कहते हैं पॉली। कीवर्ड क्या है? पॉली। फ्री वर्ड के लिए है पॉली। और अगर फ्यूज्ड हो, यूनाइटेड हो, तो कहेंगे गैमोपेटलस। फ्यूज्ड होके क्या बन जाते हैं? ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बन जाते हैं। क्लियर है? पॉली और गैमो वर्ड याद कर लीजिए, ठीक है। अब आता है एंड्रोशियम। जरा इस डायग्राम को थोड़ा ध्यान से देखिए, आपको बहुत क्लियर हो जाएगा। ये है आपका स्टेमन फिलामेंट। जरा सा मैं इस डायग्राम को थोड़ा बड़ा करता हूं आपके लिए, अब आपको क्लियर हो जाएगा। अब आप देखेंगे कि फ्लावर में एक थिन ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देगा, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, और इस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर के एंड में एक बाईलोब्ड, बाईलोब मतलब होता है दो लोब वाला, लोब मतलब होता है चेंबर, दो चेंबर वाला स्ट्रक्चर है, इसका नाम है एंथर।
क्या नाम है इसका? एंथर। कहां है आप डायग्राम में देखिए, ये ऊपर आप देख रहे हैं एंथर है और ये नीचे जो दिख रहा है ये कौन है? फिलामेंट है। ये दोनों मिल जाते हैं, बन जाते हैं क्या? स्टेमन। तो एक सिंगल, सर ये मैन क्यों है, क्या है इसमें मैन वाला? तो मैंने बताया अगर इस एंथर को कट कर दिया जाए, यस ट्रांसफर से कट कर दें, तो हम देखेंगे कि एंथर के अंदर यहां पे चैम्बर्स बने हुए हैं। इस चैम्बर में क्या रखा हुआ है? यहां पर पोलन ग्रेन्स पड़े हुए हैं। क्या मौजूद है इसके अंदर? पोलन सैक, और इस पोलन सैक के अंदर मौजूद है पोलन ग्रेन। यही है male reproductive, male reproductive part of the flower. Male gamete है कौन? ये पोलन ग्रेन्स, जो कि इसके अंदर, किसके अंदर मौजूद है? एंथर के अंदर। एंथर को आप चाहें तो कट करके देख सकते हैं। हाँ, कभी मौका मिले तो हिबिस्कस का करके देख लेना एक्सपेरिमेंट, मजा आएगा आपको। तो ये, ये एक सिंगल को कहते हैं स्टेमन, समझ गए मैन क्यों कह रहे हैं, मेल पार्ट है इसके अंदर, और इसके कलेक्शन को कहेंगे एंड्रोशियम। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और एंड्रोशियम के टाइप्स के बारे में जानते हैं। जब किसी फ्लावर में सारा स्टेमन, देखिए आप, सारा स्टेमन यूनाइट हो जा रहा है और एक सिंगल स्ट्रक्चर बन जा रहा है, तो जब क्या हो जाए, सारे स्टेमन यूनाइट हो जाए और एक ग्रुप बन जाए, सारे फिलामेंट्स मिलकर के एक, देखिए ये सारा स्टेमन एक ही है, देख रहे हैं, और इसका नाम है क्या? मोनो। मोनो वर्ड मतलब होता है सिंगल। इसमें एक फिलामेंट, यस, एक स्टेमन बन जाता है सारे फिलामेंट को जोड़कर। सारे फिलामेंट्स जुड़ गए हैं और एक बन गया है। एग्जाम्पल है चाइना रोज, ठीक है, या दूसरा एग्जाम्पल है इसमें कॉटन। अब डाई का मतलब जानते ही हो क्या होता है? डाई का मतलब होता है दो, टू। ये वाले स्ट्रक्चर में देखिए, एक ये है फिलामेंट का ग्रुप और एक ये, दो बने हैं, एक पतला है और एक मोटा वाला, दिख रहा है आपको? तो इसमें फिलामेंट्स यूनाइट हो जाते हैं दो बंडल्स में, आप देख पा रहे हैं दो बंडल्स में। जैसे कि पी का एग्जाम्पल है, पी, हाँ वो मटर जो हम लोग खाते हैं, मटर, यस। तो इसमें नाइन स्टेमेन्स एक तरफ होते हैं, जैसे कि इसमें नाइन स्टेमन है इसके अंदर, और एक सिंगल स्टेमन अलग हो जाता है, तो दो ट्यूब बन जाते हैं, ठीक है, नाम है डायएडेल्फियस। अब तीसरा और आखिरी टाइप है पॉली। पॉली मतलब होता है मैनी। तो इसमें क्या होता है, इसमें कई सारे फिलामेंट्स अपने अपने अलग अलग ग्रुप में बन जाते हैं। जैसे एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये अलग है, एक ग्रुप ये है और एक ग्रुप ये है। देखिए चार ग्रुप दिख रहा है, तो सब लोग ग्रुप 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 में है, सिंगल में नहीं है। एग्जाम्पल है बॉम्बेक्स। हाँ, बॉम्बेक्स वैसे एक टाइप ऑफ ग्रास है, ठीक है। आइए अब बात करते हैं फीमेल पार्ट की, नाम है गाइनोशियम। हाँ, गाइनोकोलॉजिस्ट याद रखेंगे। कार्पेल्स, तो जब हम बात करते हैं कार्पेल की, ये सेंटर मोस्ट में होते हैं। जरा स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिए, ये सेंटर मोस्ट में होते हैं फ्लावर के। ठीक आप देखेंगे पेडिसल के ऊपर, पेडिसल के ठीक ऊपर आप देखेंगे, आपको दिखाई देगा सबसे पहले ये बड़ा सा राउंड सा स्ट्रक्चर, इस बड़े से स्ट्रक्चर का नाम है ओवरी। ओवरी क्या है? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। और ओवरी के अंदर पाया जाता है कौन? ओव्यूल। ओव्यूल ओवरी के अंदर पाया जाता है और इसी ओवरी को आगे एक्सटेंड कर देते हैं, ऊपर ले जाते हैं तो बन जाती है क्या? स्टाइल। ओवरी ऊपर जाके क्या बन जाती है? स्टाइल। और स्टाइल के ऊपर क्या होता है? टॉप मोस्ट में होता है स्टिग्मा। तो स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, क्या चीज? स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी सीक्वेंस में है। इन तीनों को कहते हैं हम लोग कार्पेल या फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। सर इसमें गैमेट कौन है? अरे यही तो गैमेट है। गैमेट कौन है इसमें? फीमेल रिप्रोडक्टिव गैमेट कौन है? ओवरी के अंदर मौजूद ओव्यूल। और मेल गैमेट कौन है? Pollen grains. समझ गया ना? तो ये दोनों स्ट्रक्चर इसीलिए मैंने कहा इंपॉर्टेंट है, essential part of the flower है, मेल पार्ट और फीमेल पार्ट। और फीमेल पार्ट में आपने देख लिया स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी। अच्छा, ओवरी के बारे में थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। ओवरी के अंदर क्या होता है? अगर ओवरी को क्या करें, कट करें, तो ओवरी में चैम्बर्स निकलेंगे। क्या निकलेंगे ओवरी के अंदर? चैम्बर्स निकलेंगे। उन चैम्बर्स में हम कहते हैं लोक्यूल्स। क्या? अगर ओवरी को कट कर दिया जाए तो कुछ ऐसा दिखाई देगा। देखिए ओवरी अगर ऐसी है तो आपको इसमें चैम्बर्स दिखाई देंगे कुछ इस तरीके से। देखिए ध्यान से, मैंने चार चैम्बर बना दिए। इस चैम्बर को कहते हैं लोक्यूल। लोक्यूल क्या होता है? ओवरी को अगर आपने क्या कर दिया, ट्रांसवर्स कट किया तो ऐसा दिखाई देगा। इसको कहते हैं, इसको कहते हैं लोक्यूल्स। इस चैम्बर को एक चैम्बर, दो चैम्बर, तीन, चार। और यहां पर क्या मिलेगी आपको? यहां पे मिलेगी सीड्स। सीड्स कहां मिलेगी? प्लासेंटा पे। ये सेंटर में है प्लासेंटा। क्या है वर्ड? प्लासेंटा। प्लासेंटा सीड को अटैच करता है, ठीक है। प्लासेंटा एक टिश्यू होती है और ये जो दिख रहा है आपको, यही वो ओव्यूल है जो फर्दर आगे जाके क्या बन जाएगा? सीड बन जाएगा। क्लियर है? ओवरी को कट करके बता रहे हैं कैसा दिखेगा आपको। आइए आगे बढ़ते हैं, Inflorescence के बारे में समझ लेते हैं। Inflorescence आप ध्यान से देखिए तो आपको लगेगा ये क्या है सर। तो जब फ्लावर्स होते हैं ना, कलेक्शन में होते हैं, और जब कलेक्शन ऑफ फ्लावर्स की बात करते हैं तो फ्लावर्स एक एक्सिस ऑफ द प्लांट में किस तरीके से अरेंज है, क्या इस तरीके से है, कैसे है, ये अलग-अलग मैंने एग्जांपल से शो किया है कि कई रूप में फ्लावर्स क्या होते हैं, एक्सिस ऑफ प्लांट में अरेंज होते हैं। इस अरेंजमेंट को कहते हैं हम लोग Inflorescence.
और एक अच्छा एग्जांपल दिया था इन्फ्लोरेंस का, sunflower. Sunflower is an example of inflorescence. अभी दिखाया था आपको प्लासेंटा। प्लासेंटा क्या है? एक टिश्यू है। कैसी टिश्यू है? जो अटैच करती है ओव्यूल को ओवरी से, ओव्यूल को ओवरी से चिपकाती है। सेंटर में देखिए आप, एकदम ठीक सेंटर में देखिए, ये प्लासेंटा दिख रहा है, ठीक है, और ये रहे ओव्यूल्स, और इन चैम्बर्स को कहते हैं लोक्यूल्स। कलर डायग्राम देखा था ये वाला ना। चलो, प्लासेंटेशन ये क्या है? The manner in which the ovules are arrange. किस तरीके से ओव्यूल अरेंज है, देखिए ध्यान से, यहां जो ओव्यूल्स हैं किस तरीके से अरेंज है। देखिए एक चैम्बर में एक ओव्यूल, चार चैम्बर है तो चार ओव्यूल। तो ओव्यूल्स किस तरीके से अरेंज है, ओव्यूल्स कैसे अटैच है ओवरी वॉल पे, इसको बताया गया है प्लासेंटेशन। इसी वर्ड से बनाया गया है, देखिए प्लासेंटा से प्लासेंटेशन। प्लासेंटा तो टिश्यू का नाम होता है, प्लासेंटा तो टिश्यू होती है, पर प्लासेंटेशन वो मैनर होता है जिस मैनर में ये अटैच किया गया है, ठीक है। जैसे मैंने कहा मेरे में आप एक चैम्बर में एक, एक लोक्यूल में एक सीड, एक ओव्यूल देख रहे हैं, ठीक है। यही ओवरी आगे जाके फ्रूट बन जाएगी और ओव्यूल आगे जाके फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बन जाएंगे, सीड बन जाएगा। पहले होगा पॉलिनेशन, जिसमें पोलन ग्रेन ट्रांसफर करेंगे फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा, और पॉलिनेशन के बाद क्या हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन, जब मेल गैमेट फीमेल गैमेट आपस में मिल जाएंगे और फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। याद रखिएगा फर्टिलाइजेशन होगा तभी फ्रूट्स बनेंगे। So this brings to the end of the chapter flower. Flower को खुद, यस, खुद फ्लावर को ऑब्जर्व करिए, पास में निकालिए और उसके पार्ट्स को सेपरेट कर करके अलग अलग करके देखिए। आई एम वेरी श्योर आपको बहुत मजा आएगा और लर्निंग भी आपकी और एक्सपीरियंशियल होगी। एंड एक रिक्वेस्ट करूंगा, क्लास नाइन्थ आईसीएसई बोर्ड के बैच का नाम हमारा है राइजिंग स्टार्स, और आप हैं मेरे राइजिंग स्टार्स। मुझे सपोर्ट करिए क्योंकि मैं आपके लिए ढेर सारे एक्सक्लूसिव कंटेंट लाता हूं जो कहीं भी किसी भी चैनल पे नहीं मिलते हैं, और वो भी एब्सोल्युटली फ्री। ये सारे नोट्स, क्या नोट्स चाहिए आपको? तो एक काम करना पड़ेगा, डाउनलोड कर लीजिए हमारा ऐप Sir Tarun Rupani, और तो और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो सकते हैं। हाँ, राइजिंग स्टार नाम है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में। Bye, take care, God bless you.